Hi friends, Rajesh here from Technobuzznet. तो फाइनली जो है Android 11 जो है Google Pixel फ़ोन के लिए जो है आज रिलीज हो चुका है। स्टेबल वर्जन जो है आज बाहर आ चुका है और काफ़ी सारे Pixels phones को जो है इस टाइम पे जो है Android 11 का अपडेट जो है देखने को मिल चुका है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं इस टाइम पे हमारे पास Google Pixel 2, जिसके अंदर जो है हम आज Android 11 के रोम को यूज़ कर रहे हैं। हमको OTA update आया था जिसके थ्रू हमने इसको इंस्टॉल कर लिया। तो कुछ फीचर्स के बारे में हम बात करेंगे। तो आपको Android 11 में क्या क्या नए फीचर्स देखने को मिलते हैं, तो वही सारे फीचर्स जो है आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ, क्योंकि आगे जाके जो काफ़ी सारे कस्टम रोम जो है आपके फ़ोन के लिए भी आने वाले हैं Android 11 के रिलेटेड, तो आपको पता चल जाएगा कि क्या क्या फीचर्स जो है आपको आगे चल के इन रोम्स में देखने को मिल सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ वीडियो को like, comment, share and subscribe करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये है Google Pixel 2 XL और इसके अंदर जो है हम लेटेस्ट Android 11 का जो बिल्ड है जो कि हमें आज OTA update आया है वो हम रन कर रहे हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं Android version 11 security patch जो हमें इस फोन के अंदर मिला है सितंबर 5 2020 का, और जो Google Play system update है वो भी हमें सितंबर 1 2020 का यहाँ पे देखने को मिला है। आपको सभी के सभी फीचर्स जो है Android 11 के देखने को मिलते हैं। ये एक स्टेबल अपडेट है, इस टाइम पे Google Pixel phones के लिए आ चुका है और बीटा अपडेट जो है काफ़ी सारे phones के लिए आना शुरू हो गया है, जैसे Xiaomi, OnePlus वगैरह, इनके phones के लिए इस टाइम पे बीटा अपडेट जो है आना शुरू हो चुका है। अगर फीचर्स की बात की जाए तो काफ़ी सारे नए फीचर्स जो है आपको इसके अंदर इंट्रोड्यूस किए गए हैं। अगर आप पावर मेनू पर जाएँ तो आप देख पाएंगे पावर का जो पूरा मेनू है वो पूरा कंप्लीटली चेंज हो गया है। आपको काफ़ी सारे यहाँ पर ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे इमरजेंसी, पावर ऑफ, रीस्टार्ट और डिवाइस कंट्रोल्स के भी आपको ऑप्शन मिल जाते हैं, जिसमें आपको ये कैट कंट्रोल्स का भी ऑप्शन मिलता है, जिसको आप यहाँ पे इनेबल कर सकते हैं। एक तरीके से जो है आप इसको यहाँ पे इनेबल करके इनको आप एक छोटा सा गेम है, एक तरीका इस तरह का आप जिसे बोल सकते हैं, जिसको आप यहाँ पे इजीली खेल सकते हैं। कुछ तरीके से ये आपको नोटिफिकेशन वगैरह आगे चल के देता रहेगा, उस हिसाब से आप इन चीज़ों को सेटअप कर सकते हैं। अगर आप जी पे वगैरह यूज़ कर रहे हैं तो उनके भी आपको यहाँ पे टैब्स वगैरह देखने को मिलेंगे, या फिर कोई स्मार्ट होम डिवाइसेस यूज़ कर रहे हैं तो उनके भी सारे के सारे टैब्स जो है आपको अब पावर स्क्रीन में देखने को मिलेंगे, जहाँ से आप उनको इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। तो ये पावर मेनू के अंदर जो है एक नया चेंज आपको यहाँ पे देखने को मिला है। उसी तरीके से अगर आप रिसेंट टैब्स में जाएं तो आप देख पाएंगे कि रिसेंट टैब जो है पूरा का पूरा जो लेआउट जो है काफ़ी आपको अलग साइज के अंदर देखने को मिला है, एक नई यूआई के साथ। इसमें आपको काफ़ी सारे नए फीचर्स मिले, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे नीचे आपको स्क्रीनशॉट और सिलेक्ट का ऑप्शन मिलता है, जिसमें सिलेक्ट से जो है आप, आप रिसेंट टैब पे ही कुछ भी टेक्स्ट को जाके वहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं, कॉपी पेस्ट जो भी करना चाहें वो आपको ऑप्शन मिल जाता है। और स्क्रीनशॉट यहीं से आप कैप्चर कर सकते हैं और इनको यहाँ पे इजीली शेयर और एडिट भी कर सकते हैं। शेयर में आपको जो भी आपके डिवाइसेस के अंदर एप्लीकेशन हैं जिनके साथ आप शेयर कर सकते हैं उनको आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप एडिट करना चाहें तो इसको एडिट भी कर सकते हैं। एडिट में जाके आप इसकी क्रॉप वगैरह कर सकते हैं, जो भी आप यहाँ से यूज़ करना चाहें उस तरीके से आप इसको यूज़ करके सेव भी कर सकते हैं और यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। तो ये कुछ नई चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिला है। एक यूआई जो है काफ़ी पहले से बटरी स्मूथ अच्छी तरीके से काम कर रहा है। आप देख पा रहे होंगे हमारे पास काफ़ी पुराना डिवाइस है पिक्सल 2 एक्सएल, बट फिर भी आप देख पा रहे होंगे Android 11 जो है काफ़ी परफेक्टली इसके अंदर रन कर रहा है। सारी की सारी चीज़ें आपको यहाँ परफेक्टली काम करते हुए मिल जाती हैं।
उसी तरीके से आप किसी भी मेनू पे टैप करते हैं तो उसको आपको ऐप इन्फो, स्प्लिट स्क्रीन या पॉज ऐप के कुछ ऑप्शन यहाँ पे रिसेंट टैब्स में ही आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो यूआई में आपको छोटे मोटे चेंजेस जरूर देखने को मिलेंगे। उसी तरीके से स्क्रीनशॉट और कुछ टेक्स्ट सेलेक्ट करने का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अगर आप होम स्क्रीन पे जाएं, होम स्क्रीन पे थोड़ी देर टैप रखें तो आपको वही home settings, widgets and style wallpapers मिल जाते हैं। स्टाइल एंड वॉलपेपर्स के अंदर भी यूआई जो है कंप्लीटली चेंज कर दी है। स्टाइल्स के अंदर आपको काफ़ी सारे जो है यहाँ पे स्टाइल्स और फॉन्ट्स आपको देखने को मिलते हैं, जिनको आप इजीली यहाँ पे एक्सेस कर पाते हैं। और वॉलपेपर्स में आपको सभी के सभी जो Google Pixel फ़ोन के जो डिफॉल्ट वॉलपेपर्स होते हैं वो आपको यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे आप चेकआउट कर पाते हैं। काफ़ी सारी नई चीज़ों को इसके अंदर इंट्रोड्यूस किया गया है। अगर आप क्विक settings पैनल में जाते हैं तो आपको यहाँ पे काफ़ी सारे जो है टॉगल्स देखने को मिलते हैं। उसी में आपको एक यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्ड का भी ऑप्शन मिलता है। जैसे आप इस पर टैप करते हैं आपके सामने दो ऑप्शन ये आपको देता है। रिकॉर्ड ऑडियो में आपको माइक्रोफोन चाहिए या डिवाइस ऑडियो चाहिए या डिवाइस ऑडियो एंड माइक्रोफोन, तो ये ऑप्शन भी मिल जाता है। इसमें उन लोगों को काफ़ी हेल्पफुल होगा जो मोस्टली ऑनलाइन गेम्स खेलते हैं, जैसे सी ओ डी, पबजी वगैरह, जिसमें आप वो डिवाइस ऑडियो और माइक्रोफोन दोनों को एक साथ जो है रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन भी अब आपको यहाँ पे मिल जाता है। शो टच ऑन स्क्रीन, ये कुछ ऑप्शन भी अब आपको स्क्रीन रिकॉर्डर में यहाँ पे देखने को मिल जाता है। एक चीज और जो नई जो है Android 11 में आपको देखने को मिली है, मोस्टली वो मिली है वायरलेस एडीबी डिबगिंग मोड। जैसे कि आप लोगों को पता है, कुछ भी एडीबी कमांड्स को रन करने के लिए आपको अपने फोन को यूएसबी केबल के थ्रू अपने पीसी के साथ कनेक्ट करना पड़ता था। अब उसको जो है आप वाईफाई के थ्रू भी जो है उन कमांड्स को रन कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या है, अपने फोन के डेवलपर ऑप्शन में जाइए, वहां पे आपको जो है अब एक नया ऑप्शन वहां पे देखने को मिलता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए wireless debugging, debug mode when WiFi is connected. जैसे आप इसको इनेबल कर लेंगे, जो भी आपका वाईफाई नेटवर्क है ये उसके साथ कनेक्ट हो जाएगा। आपको यहाँ से परमिशन देनी है और अलाउ करना है, और उसके बाद जो है आप वाईफाई के थ्रू जो है एडीबी डिबगिंग मोड को भी अपने फोन के अंदर यूज कर पाएंगे। तो ये भी एक नया फीचर जो है अब आपको यहाँ पे देखने को मिला है। साथ ही साथ जो कैमरा आपको इस टाइप के अंदर देखने को मिलता है वो है google कैमरा 7.5, जिसके अंदर सभी आपको नए फीचर्स और नए यूआई के साथ आपको चीज़ें मिल जाती हैं। कैमरा काफ़ी स्टेबल है पहले से और काफ़ी परफेक्टली काम कर रहा है। आपको इसके अंदर प्ले ग्राउंड मोड भी मिल जाता है Google Pixel फ़ोन के अंदर। आप जैसे कि देख पा रहे हैं प्ले ग्राउंड मोड हमको मिल चुका है। इसमें आप स्पीकर्स वगैरह जो भी यूज़ करना चाहें उनको ईजिली यूज़ कर सकते हैं। एस्ट्रोफोटोग्राफी, पोर्ट्रेट मोड, ये सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। settings पैनल में आप जाएँ तो आप सारी चीज़ों को यहाँ से मैनेज कर सकते हैं, जैसे आप जेस्चर्स, ग्रिड टाइप, इन सबको यूज़ कर सकते हैं। एडवांस में जाके आप छोटे मोटे चेंजेस कर सकते हैं। कैमरा फोटो रेजोल्यूशन को आप चेंज कर सकते हैं, क्या रेजोल्यूशन चाहिए, वीडियो स्टेबलाइजेशन का मोड आपको यहाँ पे google कैमरे के अंदर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो google कैमरा जो है फुल्ली अपडेटेड है इस टाइम पे pixel phones के लिए। उसी तरीके से अब आप देख पाएंगे तो आपको क्विक settings पैनल में जो नोटिफिकेशन जो है उनको एक अलग अलग टैब्स में आपको दिया गया है। जैसे कि आप देख पाएंगे कन्वर्सेशंस के आपके अलग टैब होंगे, बाकी आपके जो एप्लीकेशंस के नोटिफिकेशन होंगे वो आपको एक अलग टैब्स में देखने को मिलेंगे। और नीचे आपको हिस्ट्री और क्लियर ऑल का भी ऑप्शन मिल जाता है। हिस्ट्री पे जैसे आप टैप करते हैं तो जितने भी आपने नोटिफिकेशन जो आपको आई हैं अब तक वो सारी की सारी जो है आप यहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हैं कि अभी तक आपने कौन कौन सी नोटिफिकेशन जो है रिसीव की है। मोस्टली क्या होता है, कई बार जो है आप नोटिफिकेशंस को मिस कर देते हैं या उसको क्लोज कर देते हैं, तो आप जानना चाहते हैं कौन कौन सी नोटिफिकेशंस आपको आई हैं, तो आप यहाँ से जाके जो है सारी की सारी अपनी नोटिफिकेशन हिस्ट्री को ईजिली जाके यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं।
यही नहीं, अब क्विक settings पैनल में ही आपको मीडिया कंट्रोल का ऑप्शन मिल जाता है। आप कोई भी मीडिया रिलेटेड कोई भी एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं, चाहे गूगल प्ले म्यूजिक, यूट्यूब या कोई और म्यूजिक प्ले, तो देखिए कुछ इस तरीके का आपको जो है यहाँ पे लुक देखने को मिलता है। अगर आप उसको और ड्रॉप डाउन करते हैं तो कुछ इस तरीके का आपको लुक मिलता है। आप यहाँ, आपको यहाँ पे फ़ोन स्पीकर का ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आप इसका फ़ोन स्पीकर यूज़ कर रहे हैं तो फ़ोन स्पीकर शो करेगा। अगर आपके पास कोई और न्यू डिवाइस है जैसे ब्लूटूथ या ब्लूटूथ स्पीकर्स वगैरह, वो सारी चीज़ें जो है आपको यहाँ पे शो करेंगे, जहाँ से आप इजीली इनको जो है एक्सेस कर सकते हैं और अपने सॉन्ग्स वगैरह को अपने ब्लूटूथ डिवाइसेस पे भी प्ले कर सकते हैं। तो ये भी एक मेजर चेंज जो है आपको क्विक settings पैनल में यहाँ पे देखने को मिला है, जो काफ़ी अच्छा फीचर है, जो कि आपको क्विक settings पैनल में अब जो है मीडिया कंट्रोल के सभी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। यहाँ से आप प्ले कर सकते हैं, फॉरवर्ड कर सकते हैं या पॉज कर सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें जो है आपको यहाँ पे इसके अंदर इस टाइम पे नोटिफिकेशन पैनल के अंदर अपने देखने को मिल जाती हैं। उसी तरीके से अगर हम settings में जाएं और settings में अपने फ़ोन की जो हमारी ऐप्स एंड नोटिफिकेशन सेक्शन होता है वहाँ पे आप जाते हैं तो वहाँ पे जो कन्वर्सेशन के नीचे आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन देखने को मिलता है, वहाँ पे जो है अब आपको नोटिफिकेशन हिस्ट्री जो मैं आपको बता चुका हूँ, उसी तरीके से आपको bubbles का भी ऑप्शन मिल जाता है। जैसे कि आप लोगों को पता है फेसबुक चैट है किस तरीके से काम करता है, उस तरीके से जो है अब काफ़ी सारी एप्लीकेशन जो है उनको आप एज ए bubbles यूज़ कर सकते हैं। आप देख पा रहे हैं कुछ इस तरीके का डेमो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, बट उसके लिए पहले उन एप्लीकेशन को अपने आप को अपडेट करना पड़ेगा ताकि वो जो है बबल सपोर्ट जो है इस एप्लीकेशन पे कर सके। तो ये कुछ नए फीचर जो है अब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। आप डिस्प्ले में जाएं तो डिस्प्ले के अंदर आपको जो है वही स्टाइल, वॉलपेपर, सारा का सारा लेआउट आपको वही देखने को मिलता है। आपको इसके अंदर जो है डार्क थीम का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिसको आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं और साथ ही साथ इसके अंदर जो है आप इसको शेड्यूल भी कर सकते हैं। तो ये कुछ ऑप्शन आपको इस टाइम पे देखने को मिल जाते हैं। तो ये कुछ नए चेंजेस जो है आपको Android 11 में इस टाइम पे देखने को मिल सकते हैं। एक तरीके से देखा जाए तो इस टाइम पे काफी स्मूथ है और काफी सारे नए एडवांस फीचर और आपको प्राइवेसी के फीचर जो है इसके अंदर यहाँ पे देखने को मिल जाती है। तो बस ये छोटा सा वीडियो इसी के ऊपर था कि फाइनली जो है Android 11 जो है रिलीज हो चुका है Google Pixel phone के लिए, और मैं कुछ फीचर्स आपको दिखाना चाहता था। और जो बीटा वर्जन है वो OnePlus के phones को और कुछ Xiaomi के phones को इस टाइम पे मिलना शुरू हो चुका है। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट जरूर कीजिएगा, like, comment, share and subscribe करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.